लात में नीन ना आने के कई कारण हो सकते हैं आप लात में क्या काकर सोते हैं इसका आपकी नीन से लेकर आपकी स्वास्थ तक असर पड़ता है कई तरह का खाना खाने से जहां हमारा स्वास्थ अच्छा होता है वैसे ही बहुत तरेका खाना हमारे स्वास्त को भी नुकसान पहुचाता है और साथ ही साथ हमारी नींद को भी कम करता है तो आज मैं आपको बताऊंगे कुछ चीजें जो कि अगर आप अच्छी नींद चाहते हैं तो सोने से पहले इन चीजम को बिलकुल भी ना खाएं तो आईए देखें पर उससे पहले अगर आपने मेरे चाइनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर लीजे और बेल आइकोन प्रेस कर लीजे जिससे मैं जब भी नया वीडियो डालू तो आपको नोटिफिकेशन जरूर मिल जाए कहते हैं कि जब भी आप परिशान हों या कोई भी परिशानी हों तो आइस्ट्रीम खालो तो काफी आराम मिल जाता है लेकिन शाम को आइस्क्रीम खाना आपके स्वास्त के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं है आइस्क्रीम बहुत अच्छी लगती है लेकिन साथ साथ इसमें बहुत सारा फैट होता है रात को आपके शरीर को इस फैट पचाने का समय नहीं मिलता और साथ ही इसका sugar content भी काफ़े high होता है जो कि आपके शरीर के sugar level और fat level को और जादा बढ़ाता है तो मिला चुला कर conclusion ये है कि रात के समय आइस्क्रीम बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए ये आपके शरीर को हर तरह से केवल नुकसान ही पहुचाता है आइस्क्रीम पसंद है, खूब सारी खाएं पर दिन में ताकि आप इसे अच्छे से पचा सकें और ये आपके शरीर को नुकसान ना करें शाम को या रात को जब हमें भूख लगती है और हमारे पर ज़्यादा आप्शन नहीं होते तो पास्ता बनानों और खाना बहुत आप आसान होता है लेकिन शाम को या रात को खाने के लिए पास्ता अच्छा खादिपधार्थ नहीं है क्योंकि इसमें बढ़ता है इसके साथ ही पास्ता में ग्लाइकेमिक इंडेक्स भी होता है जिसके कारण आपका बॉड़ी का शुगर लेविल बढ़ता है और रात को आप देता जगते रहते हैं तो पास्ता खाना पसंद है तो दिन में खाएं रात को बिल्कुल भी नहीं कई लोगों को सोने के पहले डाक चॉकलेट खाना पसंद होता है वैसे भी चॉकलेट कई तरह से लोगों को पसंद आती है लेकिन अगर आप अच्छी नीन चाहते हैं तो रात को सोने से पहले डाक चॉकलेट खाना अवाइड करना चाहिए डार्क चॉकलेट में कैफीन होता है कैफीन आपको सोने से दूर करता है इसी के साथ डार्क चॉकलेट में थीयो ग्रोमाइन नाम का एक इंग्रीडियन्ट होता है जो कि आपकी दिल की धरकन को भी काफी जादा बढ़ाता है तो रात को अगर चॉकलेट खानी है इससे एंजाइटी भी काफी जादा बढ़ती है इसलिए रात को अलकोहल से दूर रहना चाहिए रात को अगर अचानक भूक लगे तो चिप्स के पैकेट को खोल कर खा जाना जितना असान है उतना ही मुश्किल है हमारे शरीर के अंदर के सिस्टम के लिए उस चिप्स को पचाना प्रोसेस्ट फूड में बहुत भारी मात्रा में ग्लूटमेट होता है जिससे की हमारी सिस्टम और नीन में काफी ज़्यादा दखल होता है ट्रिप्स खाएं तो उसे पचाने जितना वर्क आउट भी जरूर करें तो यह हैं कुछ फूड आइटिम्स जो कि आपको सोने के पहले बिल्कुल भी नहीं लेना चाहिए इसके साथ साथ आपको अपना स्लीपिंग हाईजीन भी मेंटेन करनी चाहिए सोने के कम से कम आदा घंटा पहले अपने फोन को अपने रूम से बाहर कर दें जिससे कि आपके स्लीप में दखल ना हो और आपके दिमाग को और आखों को शांती मिल सके थोड़ी लाइट म्यूजिक सुने और फिर आराम से सो जाएं आपको बहुत अच्छी नीज जरूर जाएगी थैंक्यू सो मच फॉर वाचिंग अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक जरूर करें